Hello friends, today we are going to do shortcut trick to do the multiplication. बड़े ध्यान से क्वेश्चन देखिए। 43 मल्टीप्लाई 47, अगर हमें इसकी Multiplication करनी हो तो बड़ी आसानी से की जा सकती है शॉर्टकट ट्रिक यूज करके। देखते हैं क्या मेथड है। सबसे पहले आज हम जो टाइप कवर कर रहे हैं उसकी पहचान कर लेते हैं। आज हम क्वेश्चंस करेंगे जैसे 43 मल्टीप्लाई 47, 22 मल्टीप्लाई 28, 61 मल्टीप्लाई 69। पहले तो क्वेश्चन समझते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस कवर करेंगे। आप ध्यान से देखिए, ये इसका यूनिट प्लेस पे 3 है, इसके यूनिट प्लेस पे 7 है, यानी कि दोनों के यूनिट्स प्लेस की एडिशन 7 प्लस 3 कितना है, 10। ये ध्यान रखना है सबसे पहले। इस क्वेश्चन में देखिए 8 प्लस 2 10, इधर 9 प्लस 1 10, यानी कि आज जो शॉर्टकट ट्रिक हम करेंगे उसमें ध्यान ये रखना है वो कब एप्लीकेबल होगी, जब यूनिट्स प्लेस की एडिशन क्या हो, 10 हो। और उसके आगे वाले टेंस प्लेस पे जो नंबर है, जैसे यहाँ पर 4 है, 2 है, 6 है, ये दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना है, ये यूनिट्स प्लेस 3 और 7 को मल्टीप्लाई कर देना है। 7 थ्री ज़ार कितना होता है, 21, राइट। और अब ये देखिए ये 4 और 4 दोनों सेम है। 4 को इसकी नेक्स्ट वैल्यू, 4 की नेक्स्ट वैल्यू होती है 5, 4 को 5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये कितना आएगा, 20। तो 43 इंटू 47 कितना होता है, 2021। आगे देखिए 22 को 28 से अगर मल्टीप्लाई करना है तो लास्ट वाली वैल्यू यूनिट्स प्लेस पे 2 है और इधर 8 है। 8 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 16, और आगे वाला जो 2 है, 2 को नेक्स्ट वैल्यू 2 इंटू 3 6, तो ये आंसर आएगा 616। इधर देखिए 9 को 1 से मल्टीप्लाई किया 9, हमने 9 को 9 नहीं लिखना, बस 2 डिजिट बना के लिखना है 0 9, और 6 है आगे, 6 को इसकी नेक्स्ट वैल्यू 7 से मल्टीप्लाई करो, 6 7 ज़ार 42, तो 4209 इसका आंसर होगा। आगे देखते हैं कुछ और क्वेश्चंस करते हैं। मान लीजिए 74 को 76 से मल्टीप्लाई करना है, तो 6 4 ज़ार 24, 7 के नेक्स्ट वैल्यू 7 8 ज़ार 56, तो 5624 इसका आंसर होगा।
एट्टी वन को एट्टी नाइन से अगर करना है तो nine into one nine, zero nine लिख लेंगे। एट की next value nine, eight nine ज़ार सेवेंटी टू, यानी कि सेवन टू ज़ीरो नाइन इसका आंसर होगा। तो बहुत ही आसान ट्रिक है, बहुत क्वेश्चंस कर सकते हैं। नाइन्टी टू को नाइन्टी एट से अगर करना हो, एट टू ज़ार सिक्सटीन, नाइन की नेक्स्ट वैल्यू होती है टेन, नाइन टेन ज़ार नाइन्टी, यानी कि नाइन ज़ीरो वन सिक्स इसका आंसर होगा। सिक्सटी टू को सिक्सटी एट से अगर करना हो तो एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्स की नेक्स्ट वैल्यू सिक्स सेवन ज़ार फोर्टी टू, फोर्टी फोर को फोर्टी सिक्स से करें तो सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, फोर की next value five, four five ज़ार ट्वेंटी। देखिए सेवेंटी थ्री को सेवेंटी सेवन से करना हो तो क्या होगा, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन और सेवन की next value seven eight ज़ार फिफ्टी सिक्स। तो देखिए हमने कितने सारे टू डिजिट नंबर्स किए। बस इसकी खासियत क्या थी, यूनिट्स प्लेस की एडिशन टेन होनी चाहिए और आगे वाला टेंस प्लेस पे नंबर क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। टू डिजिट ही नहीं, इस मेथड को थ्री डिजिट नंबर पे भी यूज किया जा सकता है। कुछ क्वेश्चंस आपको करवाते हैं जिसमें थ्री डिजिट नंबर्स यूज किए हुए हैं। ध्यान से देखिए, मान लीजिए हमारे पास है hundred and twelve multiply hundred and eighteen. अब इसे ध्यान से देखिए, यूनिट्स प्लेस पे ये वैल्यू है एट और टू, इनका टोटल टेन बनता है, तो एट टू ज़ार क्या होगा, सिक्सटीन होगा। सबसे पहली चीज लिख ली हमने। इधर देखिए ये भी इलेवन, ये भी इलेवन, राइट। इलेवन को नेक्स्ट वैल्यू ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करें, इलेवन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, वन थर्टी टू। हमने इसकी भी शॉर्टकट की थी हमारे पिछले वीडियो में कि इलेवन के साथ किसी को भी मल्टीप्लाई करना हो तो कैसे करते हैं, ये टू यहाँ रहेगा, वन यहाँ रहेगा और टू और वन को ऐड कर दीजिए, वन प्लस टू कितना होता है, थ्री, तो क्या आ जाता है वन थर्टी टू। तो इसका आंसर लिखना बहुत आसान, वन थ्री टू वन सिक्स। आगे देखते हैं, वन ट्वेंटी वन को वन ट्वेंटी नाइन से अगर करना हो तो ये देखिए नाइन इंटू वन नाइन, लेकिन इसको क्या लिखेंगे, जीरो नाइन लिखेंगे। फिर ये जो ट्वेल्व है इसकी नेक्स्ट वैल्यू थर्टीन से मल्टीप्लाई करिए, ट्वेल्व इंटू थर्टीन कितना होता है, वन फिफ्टी सिक्स।
एक क्वेश्चन और करते हैं, 113 मल्टीप्लाई 117, 7 इंटू थ्री ट्वेंटी वन, इलेवन की नेक्स्ट वैल्यू ट्वेल्व, इलेवन को ट्वेल्व से किया वन थर्टी टू। तो देखिए कितनी आसानी से हमने टू डिजिट नंबर और थ्री डिजिट नंबर्स की Multiplication की। लेकिन ये मेथड कब लगता है? जब यूनिट्स प्लेस पे एडिशन टेन हो और उसके आगे वाली जो भी वैल्यू है वो दोनों क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। आई होप आपको ये मेथड समझ आया होगा। हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। Thank you.